Hello friends, welcome to Gargi classes. आज की डेट है 8 नवंबर 2020 और देख लेते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो आज हम देखेंगे इंडियन एक्सप्रेस के न्यूज़ सेगमेंट से और साथ में Explained पेज से। एडिटोरियल पेज ऑलरेडी अपलोड हो चुका है जिसके बारे में आप जाकर के देख सकते हो Gargi Classes की प्लेलिस्ट में या फिर वीडियोस में जाके देखोगे तो सबसे पहले वीडियो वही मिलेगा। तो देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के फ्रंट पेज पे सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन सी आई हुई है। देखिए यहाँ पर आप देखोगे सबसे पहले army got political signal to identify occupy six to seven locations on L A C in May. जब चाइनीज़ ट्रूप के साथ में ट्रूप्स के साथ में इंडियन ट्रूप्स या इंडियन मिलिट्री का फेस ऑफ चल रहा था तो उस टाइम पे हमारे यहाँ से पॉलिटिकल will का एक ये आप देख सकते हो कितना शानदार एग्जाम्पल है कि हमारे जो सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उन्होंने बातचीत करके और हमारे आर्मी को एक पॉलिटिकल डिसीजन दे दिया था कि भाई आप चाइना अगर एग्रेशन दिखा रहा है हमें तो आप भी छः से सात ऐसी लोकेशंस हैं, उनमें से कुछ तो ऐसी लोकेशंस हैं जो कि एलएसी से भी आगे हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर चाइना इंडिया के बीच में ये बॉर्डर है तो अदर इधर इंडिया इधर चाइना, तो यहाँ तक अलाउ कर दिया था कि आप छः से सात लोकेशंस में तो चाइनीज़ तरफ भी जाकर के ऑक्यूपाई कर सकते हो। तो वो जगह कौन-कौन सी थी वो हमारे लिए यहाँ पर जाननी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ये सारी की सारी लोकेशंस ईस्टर्न लद्दाख रीजन में आती हैं। ठीक है, जिसमें एक तो मुखपरी, एक रेजांगला मतलब रेजांगला पास, एक रेचनला और एक गुरुंग हिल्स। ये आप ध्यान रखना, these are very important geographical locations और इनको मैप पे ज़रूर लोकेट कर लेना या फिर ये तो ज़रूर याद रखना कि ईस्टर्न लद्दाख रीजन में ये लोकेटेड है। ठीक है, तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट एक कदम था और ये चीज़ अब रिवील कर रही है Indian government. Okay, next article देखते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस थोड़ा सा हमें आइडिया लग जाए। सेंट्रल विस्टा की बात कर रहे हैं यहाँ पर इस आर्टिकल में। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक क्वेश्चन शो करी है कि भाई अभी आप जल्दबाजी मत करो और गवर्नमेंट को कहा है कि आप नई पार्लियामेंट का जो कैंपस बनाने जा रहे हो तो उसको एक बार होल्ड पे रखो। हाँ, इतना अलाउ कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई आप सेंट्रल विस्टा का जो फाउंडेशन स्टोन है ना वो आप डाल सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से ये सुप्रीम कोर्ट का अपनी तरफ से एक वर्डिक्ट आया है और ये कहा है कि जो फाउंडेशन लेइंग सेरेमनी है दिसंबर 10 को वो आप कर सकते हो कंटिन्यू, बट आप नई पार्लियामेंट को बनाना या फिर कुछ डिमोलिशन करना या फिर ट्रीज़ को काटना या ट्रांसलोकेट करना कुछ चीज़ों का, तो वो काम है उसको आप एक बार जब तक नेक्स्ट हियरिंग ना हो तब तक आप होल्ड पे रखो। और इस चीज़ को सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट भी किया है। That means foundation stone तो देखो पुट कर दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, बट अभी आगे के जो काम है उनको एक बार होल्ड पे कर दिया है। ठीक है, क्योंकि अभी क्या है सुप्रीम कोर्ट का ये मानना है क्योंकि कुछ सिक्योरिटी कुछ टेक्नोलॉजिकल कंसर्न्स है, जब तक ये फाइनलाइज नहीं होते जुडिशरी के द्वारा तब तक कोई जल्दबाजी ना की जाए। इसके अलावा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है इंडियन एक्सप्रेस के फ्रंट पेज पे कि the first details of immunization emerge, shots in batches of hundred people and 30 minutes each. इसमें ग्रुप बनाए जाएंगे 100-100 जनों के और 30 मिनट एक इंडिविजुअल को दिया जाएगा। और शुरुआत में फर्स्ट आप देख सकते हो, फर्स्ट एक इम्यूनाइजेशन का प्रोग्राम है वो स्टार्ट होने वाला है। तो 100 इंडिविजुअल एक ग्रुप में होंगे, एक वैक्सीनेशन सेंटर डिसाइड कर दिए गए हैं हर एक वैक्सीनेशन सेंटर पे, और हर एक इंडिविजुअल को 30 मिनट दिए जाएंगे। उस 30 मिनट में ये देखा जाएगा कि जो रेसिपेंट है, जो इंजेक्शन ले रहा है इंडिविजुअल, उसको ट्रैक करना, क्या उसका हेल्थ रिकॉर्ड है, आगे आने वाले टाइम पे क्या कॉन्सिक्वेंसेज वो फेस कर सकता है अगर वो वैक्सीनेशन लेता है, और क्या एडवर्स इवेंट पॉसिबल है, उन चीज़ों को देखने के लिए आप इसमें देखोगे गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ पार्टिसिपेट करती हुई दिखाई दे रही है। और इसमें फर्स्ट राउंड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो है उसमें टारगेट किया जा रहा है किसको, front line health care workers को, जैसे डॉक्टर्स हो गए, नर्सेज हो गए, इन सबको मिला करके। ठीक है, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आ जाती है, कुछ डेटा है वो हो सकता है हमारे काम आ जाए, तो एक बार इसको नोट डाउन कहीं कोने पे कर लेना आप, ठीक है, कि कोरोना वायरस से अब तक 67 मिलियन पीपल इन्फेक्टेड हो चुके हैं और लगभग 15 लाख से भी ज़्यादा लोगों की डेथ हो चुकी है। ठीक है, तो ये डेटा कहीं ना कहीं अभी करंट लेटेस्ट हमारे पास में अवेलेबल है। सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इसने भी अभी क्या है, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, इसको आप ज़रूर याद रखना, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, कि इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, ये किस लिए था, तो इसका क्या है कि कोई भी वैक्सीन को जल्दी से इमरजेंसी केसेस में यूज़ करने के लिए, अभी कोविड नाइन्टीन के लिए ये टर्म बार बार आ रही थी। ठीक है, तो आप देखोगे जो कोविशील्ड है, ठीक है, जिसमें Oxford AstraZeneca plus Serum Institute of India, इनके साथ मिलकर के इन्होंने फाइनलाइज किया था अपना कोविशील्ड। और दूसरी तरफ हैदराबाद बेस्ड जो भारत बायोटेक है, उन्होंने अपना खुद का कोवैक्सीन करके एक वैक्सीन बनाया है। तो इनके लिए कहीं ना कहीं ये जो इमरजेंसी ऑथराइजेशन है यूसेज के लिए, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, उसके लिए कहीं ना कहीं एक रिक्वेस्ट दायर की है drug controller general of India, ठीक है, डीसीजीआई के सामने। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर एक थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज़ है, बट हमें पता होना चाहिए कि लॉ इन्फोर्समेंट कितना इंपॉर्टेंट होता है। लव जिहाद का अभी रिसेंटली जो के, आ, कानून आया था, जिसको हम बोल रहे थे एंटी कन्वर्जन लॉ, उसमें आप देख रहे हो तो दो केसेस, वैसे तो अभी तक नौ के लगभग केसेस रजिस्टर हो चुके हैं, पर दो केसेस में कहीं ना कहीं अपने को देखने वाली बात है कि इसमें क्या है, ये जो लॉ है, आप में से एक एक स्टूडेंट ने ये बात बोली भी थी कि बोला सर क्रिमिनल केसेस तो प्रोस्पेक्टिव रेट्रोस्पेक्टिवली लगते ही नहीं है ना, एग्जैक्टली वही चीज़ है। बट हुआ क्या है अभी कि इंटरफेथ मैरिजेस को कैंसिल करना या फिर उनको रोकने के लिए ये कानून लाया गया, ऑर्डिनेंस लाया गया यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, एंटी कन्वर्जन लॉ। ओके, इसमें एक एफआईआर लॉज होती है कि भाई ये दो केसेस आते हैं मेन जिनके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, और उन दोनों केसेस में हम देखेंगे ट्रेजेक्टरी में तो बहुत ही डिफरेंस दिखाई देता है, क्योंकि वहाँ पर जो पुलिस ने जो यूज़ किया है ना, जो वील्डिंग की है इस लॉ की, वील्डिंग का मतलब था कानून को यूज़ करना, तो वो जो यूज़ किया उसको बहुत ही डिफरेंट हम देख पा रहे हैं। बरेली का ये केस है, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है, एक फादर आता है और एक कंप्लेन रजिस्टर करता है अपनी डॉटर के अगेंस्ट में, क्योंकि उसकी डॉटर ने एक हिंदू बंदे से शादी कर ली, तो बोला कि उस डॉटर को रोको। तो पुलिस ने इसको क्या कहा, बोला कि नहीं, जो डॉटर ने किया है वो सही किया है। तो एक केस तो यहाँ पर मेल कौन है, हिंदू। दूसरा केस ये है जो कि आप देखोगे मुस्लिम मैन को अरेस्ट कर लिया गया ये कह के कि उन्होंने, उसने एक लड़की से शादी की जो कि हिंदू थी और फिर उसके बाद में उसका रिलीजन कन्वर्ट करा दिया। तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ तो बेटी की बात मानी जा रही है क्योंकि हिंदू बंदा है, और यहाँ पर बेटी की बात नहीं मानी जा रही क्योंकि मुस्लिम बंदा है। अब कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट की बात क्या आ जाती है यहाँ पे, कॉन्ट्रास्ट तो दिख गया सीधा सीधा डिफरेंस, बट पॉइंट क्या आ जाता है कि ये केस था सितंबर का कि भाई शादी सितंबर में हो गई, पुलिस ने क्या कहा पहले केस में कि भाई शादी सितंबर में हो गई, ये कानून लागू नहीं होता, और जबकि यहाँ पर लड़की जो है वो ये कह रही कि भाई मेरी शादी जुलाई में हो गई थी तो ये कानून लागू नहीं होना चाहिए, बट उस बंदे को जो मेल काउंटर पार्ट था उसको अरेस्ट कर रखा है। तो ये जो चीज़ होती है ना लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के द्वारा ये जो गड़बड़ियाँ की जाती हैं वो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर बहुत प्रॉब्लम का कारण बन जाती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है इस आर्टिकल में। और आर्टिकल्स देखते हैं। दिल्ली में फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल रहा है, ये हमें पता है। तो I S I S, आ, सॉरी, I S I जो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी है, इंटर सर्विस इंटेलिजेंस, ठीक है, पाकिस्तान की ये इंटेलिजेंस एजेंसी है, इसका कोलिशन मिला है एक तरीके से खालिस्तान, जो प्रो खालिस्तान मिलिटेंट्स हैं कि पंजाब में से कुछ हिस्सा लेके और कुछ हिस्सा पाकिस्तान के पंजाब में से लेकर के एक नया ही हम तो कंट्री बनाएंगे। और ये खालिस्तान वाले इशू को लेकर के आपको पता है Justin Trudeau Canadian prime minister भी अभी न्यूज़ में ही थे। तो ऐसे करके अभी क्या है, पांच जनों को पकड़ा गया है, धरपकड़ हुई है उनकी, इसके बारे में ये, ये न्यूज़ है। बस इतना सा पता हो आपको कि I S I S कहाँ की एजेंसी है और खालिस्तान का क्या कॉन्सेप्ट है, वो हमने बात की। नेक्स्ट पेज देखते हैं। सेकंड पेज पे अगर आप देखो तो एनसीआरबी डेटा से रिलेटेड है। तो गवर्नमेंट ने ये कहा है कि अब से एनसीआरबी में जो third classification of the genders ये भी कंसिडर किया जाएगा, जो कि ट्रांसजेंडर्स के बारे में होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने मंडे को ये चीज़ दिल्ली हाई कोर्ट में बिल्कुल क्लियर कर दी है कि अब से जितना भी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के जो डेटा आएंगे उनमें ट्रांसजेंडर को एक अलग से जेंडर की तरह कंसिडर किया जाएगा, उनका अलग से कैटेगराइजेशन होगा और इसके बारे में कम्युनिकेशन सभी स्टेट्स और यूटीज़ के बीच में भेज दिया गया है, ठीक है। इसमें आप देखोगे सारी चीज़ें और तो कुछ काम की है नहीं। फिर इस आर्टिकल में ये जो लास्ट का पैराग्राफ है वो हम थोड़ा सा देख सकते हैं। इसमें कि additional solicitor general Chetan Sharma जो थे वो उन्होंने अपनी तरफ से ये बात रखी और चीज़ वही कि 2020 के बाद में अब से जो भी एनसीआरबी का जो डेटा आएगा उसमें अब से ट्रांसजेंडर्स को भी कंसिडर किया जाएगा, मतलब मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर, तीन कैटेगरी आएगी जेंडर की अगर बात आती है तो। ठीक है, तो इस तरीके से ये परफॉर्मा जो है, प्रोफॉर्मा जो है मॉडिफाई कर दिया जाएगा और इसका कम्युनिकेशन फर्दर सभी से बातचीत कर ली गई है। फिर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है, that is CSIR ने अभी ह्यूमन ट्रायल्स के लिए अप्रूवल लेने की कोशिश की है कि कोविड नाइन्टीन के प्रोग्रेस को रोका जाए ड्रग के थ्रू। ठीक है, उस ड्रग का नाम है वो हमें याद रखना है, that is very important. और ये है उस ड्रग का नाम मोलनुपिराविर। ठीक है, मोलनुपिराविर। तो council of science and industrial research CSIR, इन्होंने मंडे को कहा कि अब हम ह्यूमन ट्रायल्स कंडक्ट करेंगे एंटीवायरल ड्रग जिसका नाम है मोलनुपिराविर, जिसके हिसाब से ये कहा जा रहा है कि ये आप ये जो स्टडी है इसके बारे में पेपर पब्लिश हुआ है नेचर माइक्रोबायोलॉजी में, और इसमें ये बताया गया है कि SARS-CoV-2 जिसको हम कोरोना वायरस बोल रहे हैं, इसके ट्रांसमिशन को 24 घंटे के अंदर अंदर ये ड्रग कंट्रोल कर लेती है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट है, बहुत अच्छा ब्रेक थ्रू है। ठीक है, तो मीटिंग हुई इसमें, तो अभी टारगेट क्या किया जा रहा है कि अप्रूवल लेने की बात हो रही है डीसीजीआई के द्वारा, drug controller general of India के द्वारा। ठीक है, इसमें आप देखोगे ये इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, बाकी तो चीज़ें क्या वही रिपीट हो रही है, कोई नई चीज़ नहीं, इंपॉर्टेंट ये लास्ट पैराग्राफ है। जो मोलनुपिराविर जो है वो डेवलप किया गया है एक बायोटेक्नोलॉजी फर्म है जिसका नाम है रिजबैक, रिजबैक बायोथेरापेटिक्स। ठीक है, उनका कोलैबोरेशन है फार्मास्यूटिकल फर्म मेरक, मेर्क के द्वारा। ठीक है, इसके द्वारा ये डेवलप किया गया है। अब इस पेज पे यही इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन सी है। देखो इस पेज पे आप देख पाओगे तो एक तो ये थोड़ा सा सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग हम देख सकते हैं मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इस पर डेफिनेटली आर्टिकल आ भी जाएगा हमारे एडिटोरियल में। बट हुआ क्या अभी कि सुप्रीम कोर्ट में एक केस गया जिसमें जो टीवी जर्नलिस्ट हैं अमिश देवगन, उनके अगेंस्ट एक एफआईआर रजिस्टर्ड थी बहुत सारी जगहों पर, जिसमें उन्होंने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती पे कुछ स्टेटमेंट दे दिए और उन स्टेटमेंट्स को ये कहा गया कि हिस्टोरिकल ट्रुथ्स बाहर आने चाहिए, इसलिए ये मैंने अपनी जर्नलिज्म की एक्टिविटी को परफॉर्म किया। बट सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच थी उस बेंच ने बिल्कुल क्लियर, बेंच में कौन थे, ए एम खानविलकर और संजीव खान, संजीव खन्ना। उन्होंने ये कहा कि भाई जो आपको आपके अगेंस्ट में एफ I Rs लगी हुई हैं वो कहीं ना कहीं आपके ऊपर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस को लेकर के लगी हुई हैं जो आर्टिकल 19 में थी। ठीक है, आर्टिकल 19 क्या कहता है कि भाई आप अपनी फ्रीडम को आ, ए, ए, मतलब यूज़ कर सकते हो, बट आपको रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन मतलब पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक हेल्थ या आपको आ, मतलब नेशनल सिक्योरिटी इंटेग्रिटी को ध्यान में रखते हुए फिर बाद में आप यूज़ कर सकते हो। बट यहाँ पर क्या कहा गया है कि बोला आपने जो कुछ भी कहा है वो चीज़ कहीं ना कहीं रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस को ब्रीच करती हुई दिखाई देती है। तो जितने भी केसेस लॉज हुए थे ना, जितनी भी एफआईआर, उनको कंबाइन करके राजस्थान गवर्नमेंट में अजमेर में मेन जो पुलिस थाना है वहाँ पर अलाउ कर दिया, बोले सारी एफआईआर एक जगह पे आ जाएंगी। और दूसरा इनको इंटरिम बेल तो इनको अलाउ कर दी, बट ये कहा कि अब आगे से आप इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करोगे जब तक फाइनल कोई आपको वर्डिक्ट ना मिल जाए, क्योंकि अभी इनके बहुत सारे जो चैनल हैं, बहुत सारे इन्होंने जो कुछ भी करने की कोशिश की उनको एक बार ब्लॉक कर दिया कि आप ऐसे स्टेटमेंट नहीं दे सकते। तो इसका कंक्लूजन क्रक्स क्या निकल के आता है कि भाई हिस्टोरिकल ट्रुथ तो आनी चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एनिमिटी या हेट्रेड नहीं आनी चाहिए सोसाइटी में। तो ये लाइन है ना बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस केस को आप कोट कर सकते हो एथिक्स में या फिर कहीं पर भी सोसाइटी में आपको लिखने का मौका मिले तो। ठीक है कि नादिर शाह ने अटैक किया मोहम्मद शाह रंगीला के ऊपर, ये पता होना चाहिए हर किसी को, बहुत बुरे तरीके से उसने हालत ख़राब की थी इंडिया की, हम देखते हैं अच्छे से 1938 के लगभग की बात है ये, 1937-38 के टाइम पे। तो वो चीज़ें जो हैं हमारे सामने आनी चाहिए, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, हमारी जो हारमोनी है ना, सोशल हारमोनी, वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। फिर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है कि राजकमल झा की एक बुक है, एक नॉवेल है जिसका नाम है the city and the sea, उसको टैगोर लिटरेरी प्राइज़ दिया गया है। ये ध्यान रखना आप, राजकमल झा की बुक है, क्या नाम है, the city and the sea, उसको टैगोर लिटरेरी प्राइज़ दिया गया है जो कि 2020 का है मंडे को। और सिटी एंड सी इसमें कॉन्सेप्ट क्या है, 2012 का जो निर्भया जो केस हुआ था ना, उसके बारे में ये पूरी डिटेल आउट करता है कि कितना हॉरिफिक सेक्सुअल असॉल्ट हुआ था और उसके बाद में मर्डर भी कर दिया गया था उस लड़की का। समझ गए। इस साल ये जो और जो ये फंक्शन था ये ऑर्गेनाइज कहाँ पे हुआ है, ये ऑर्गेनाइज किया गया है कोपेनहेगन, डेनमार्क। डेनमार्क की कैपिटल है कोपेनहेगन, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पता पड़ती है। इसमें दिया क्या जाता है, पाँच हज़ार डॉलर का प्राइज और साथ में रविंद्रनाथ टैगोर का एक स्टैच्यूट दिया जाता है, एक मूर्ति दी जाती है, कहने का मतलब। ठीक है, इसमें आप देखोगे सोशल अचीवमेंट पे बेस्ड जो भी काम होता है उन पे काम मिलता है ये सोशल अचीवमेंट। और इसमें देखा जाता है कि ओमान का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन अब की बार देखा गया है। और साथ में ये प्राइज़ को जो फाउंड करने वाले हैं वो यूएसए बेस्ड इंस्टीट्यूशन है इंडियन गवर्नमेंट के साथ में। ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट का यहाँ पे नाम नहीं है, मैंने थोड़ा गूगल किया था, आप एक बार और देख लेना इस प्राइज़ के बारे में। फिर इसके बाद में पीसफुल प्रोटेस्ट, बीजेपी अलाई, ये किसी काम के नहीं है। एफिकेसी डेटा ये भी हमारे काम का नहीं है, बिल्कुल नहीं है काम के और। फिर इसके अलावा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स की अगर बात करें तो ये एक आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। रोशनी एक्ट के बारे में हमने ऑलरेडी बात कर रखी है, एक्सप्लेन पेज पे मैंने डिटेल आउट किया था, वही चीज़ है। रोशनी एक्ट क्या था, यहाँ पे देखो आप इस वाले सेगमेंट में, ठीक है, Jammu and Kashmir state land act 2001, जिसको वेस्टिंग एंड ऑक्यूपेशन ऑनरशिप के बारे में था, इस एक्ट के ऊपर हियरिंग चल रही थी जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में, तो अभी उसको क्या होल्ड पे रख दिया गया है।
इस एक्ट का मैंने आपको बताया था, थोड़ा सा क्रक्स मैं फिर से दे देता हूँ। इसमें क्या था कि 2001 में जब ये एक्ट आया था तो जो भी जो ब्यूरोक्रेट्स थे, पॉलिटिशियन थे, जिन्होंने अगर जबरन कोई ज़मीन को हड़प रखा है और उनको बहुत सालों से वहाँ पर उनका पोजीशन चल रहा है, तो उनकी ऑनरशिप फाइनलाइज कर दी कि भाई आपकी हो गई वो ज़मीन। तो उसको क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने, सॉरी जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने पहले से ही वॉइड एब इनिशियो, मतलब जब से वो एक्ट शुरू हुआ तब से ही इस एक्ट को बिल्कुल खारिज कर रखा था। बट वही बात, लगातार सरकारें आती गई और उनका खुद का पॉलिटिकल जो ज़रूरतें थी वो पूरी होती गई, ब्यूरोक्रेट्स राजी होते गए और इस पर सुप्रीम हाई कोर्ट ने ये जो वर्डिक्ट दिया इसको इम्प्लीमेंट होने नहीं दिया। बट अभी क्या है, आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर को यूटी में कन्वर्ट कर दिया गया है और सेंट्रल गवर्नमेंट की वहाँ पर रूलिंग आ गई है सारी की सारी। तो इस वजह से क्या है, इस कानून की जो अबोलिशन है उसको अब इम्प्लीमेंटेशन में लाया जा रहा है। तो वो एक इंपॉर्टेंट बात थी। फिर नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। नेक्स्ट पेज आ जाता है एक्सप्लेन पेज पे कि अभी जो क्रिटिसिज्म भी हो रहा है, लॉ सूट भी, कानूनों के बारे में बात की जा रही है, बहुत सारे डिबेट चल रहे हैं कि जो किड्स को कोडिंग सिखाई जा रही है उसको लेकर के। आपने भी ये ऐड देखा होगा, ऋतिक रोशन का ऐड आ रहा है टीवी पे। तो उसमें क्या बताया जा रहा है कि वाइट हैट जूनियर करके एक मुंबई बेस्ड फर्म है जो लगातार ये बात कर रही है कि हम बहुत महीनों से कि हम कैसे भी करके स्टूडेंट्स को, जो स्कूलिंग के स्टूडेंट हैं 6 से 18 साल की जिनकी उम्र है, उन बच्चों को हम कोडिंग सिखाएंगे ऑनलाइन। तो इसके ऊपर कहीं ना कहीं एक डिबेट चल पड़ी है कि फ्री स्पीच का आप यूज़ कर रहे हो और कस्टमर्स को आप मिसलीड कर रहे हो ये बात कह करके। और कंपनी की बात अगर करें तो इस कंपनी को बायजूस ने टेक ओवर किया था 300 मिलियन डॉलर पे करके। और आप देखोगे इसका काम क्या है, लर्निंग को स्टा-, मतलब स्टार्टिंग से ही बच्चों को कोडिंग लर्निंग सिखाना, मतलब कोडिंग सिखा देना, सॉफ्टवेयर सिखाना ही। तो, तो अब बात यह आ जाती है कि कोड के बारे में ये लर्निंग करना, ये कोडिंग करना सीखना, इसके बारे में ये इतना कुछ क्या बिग डील चल रही है, क्या है बड़ी बात। तो देखो अपने आप में देखो कंप्यूटर आज हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है और इंजीनियरिंग कॉलेजेस तो हमारे कंट्री में अक्रॉस the country बहुत ही फैल चुकी हैं। तो इस तरीके से आप देखोगे तो कोडर और प्रोग्रामर्स का अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो जाती है कि अच्छी क्वालिटी के प्रोग्राम्स बनाए, सॉफ्टवेयर बनाए जो कि रियल लाइफ प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सके। तो कंप्यूटिंग डिवाइसेस का बनाना, और उन्होंने हर एक एस्पेक्ट को कहीं ना कहीं लाइफ में अपने, आज कोई भी गैजेट देखो, इवन आज आप पढ़ रहे हो तो मोबाइल सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन बेस्ड हो सकता है कि हो Gargi Classes का भी आने वाले टाइम पे आपको एप्लीकेशन मिले, तो उस केस में क्या होगा, एक कहीं ना कहीं डेवलपर को ही कंटेक्ट किया जाएगा Gargi Classes के मैनेजमेंट के द्वारा, तो वो ही चीज़ होती है, ठीक है। तो आप देखो लगातार इसकी प्रोग्रामर्स की या कोडर्स की जो डिमांड है वो लगातार बढ़ती चली जाती है, और कोडिंग को पढ़ाना, उनके बारे में सीखना, वो भी एक कहीं ना कहीं अट्रैक्टिव एक, अ, कहते हैं ना कि अट्रैक्टिव कहीं ना कहीं फीचर बनता चला जा रहा है हमारे पूरे इकोनॉमी में।
साथ में हम देखें किड्स के बारे में अगर देखें तो एलिमेंट्री स्कूलिंग के टाइम पे भी कोडिंग को थोड़ा सा एनहेंस करना, और न्यू एजुकेशन पॉलिसी की बात भी करें तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में vocational studies, vocational courses provide करने की बात की गई है सिक्स क्लास से, ना कि छः साल। ये ध्यान रखना, उम्र छः साल नहीं, सिक्स क्लास से। तो अभी क्या है, एक खिलाड़ी आदमी है पूनिया जी, उन्होंने क्या अपने अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया है। प्रदीप पूनिया नाम है उनका, तीस साल की उम्र है। वो लगातार एक ही चीज़ को कह रहे हैं कि बच्चे को शुरुआत में मैथमेटिक्स सीखनी चाहिए, बेसिक चीज़ें सीखनी चाहिए, जिसमें पहले वो एडिशन सीखता है, फिर सब्ट्रैक्शन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर डिवीज़न, फिर उसके बाद में उसकी बेसिक क्लियर होने के बाद में वो काम करता है। यहाँ पर राइटर ये जो पुनिया जी हैं बिल्कुल ये कह रहे हैं कि आप कार बनवाना चाह रहे हो तो उसके पहले कार को ड्रॉ करवाते हो, तो वही चीज़ कहीं ना कहीं अब बच्चों के साथ में अभी अप्लाई किया जा रहा है। तो जो बच्चा मैथमेटिक्स को बेसिकली नहीं समझ पाएगा तो वो कोडिंग कैसे समझ पाएगा, वो एक अपने आप में बड़ा सवाल है। बट उसके पहले ये ये क्वेश्चन को भी एड्रेस कर लेते हैं कि ये टीचिंग जो स्टार्ट होगी चिल्ड्रन को अगर सिखाया जाए एलिमेंट्री स्कूलिंग के टाइम पे ही कोडिंग का, तो उसका क्या असर रहेगा, कैसे ये चल सकता है। देखो, कंप्यूटर का एडवांसमेंट हम देख सकते हैं हर एक फील्ड में हो चुका है और बड़ी से बड़ी चीज़ें आज कंप्यूटर से ही ऑपरेट हो रही हैं। ठीक है, लीडर टेक्नोलॉजी कंपनीज़ की बात करें, जैसे हम बात करें बिल गेट्स की, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की अगर बात की जाए तो उन्होंने उन्होंने भी इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए बहुत कोशिश की है कि कैसे भी करके कोडिंग को और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा एनकरेज करें, क्योंकि उनका खुद का जो अट्रैक्शन था वो लगभग तेरह साल की उम्र में ही उन, उन्होंने मतलब प्रोग्रामिंग करनी शुरू कर दी थी। वैसे मैं आपको एक बताऊं, एक लड़का है, बहुत छोटा है वैसे तो, अब तो खैर एज अच्छी खासी हो गई होगी उसकी, आप उसके बारे में देखोगे ना तो उस बंदे ने अभी तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बुक्स पब्लिश कर दी हैं, और उसका नाम मैं बताता हूँ, एक सेकंड रुको, हाँ, तन्मय बख्शी। उसके बारे में आप देखोगे वो तेरह साल की उम्र तक आते आते छः साल की उम्र से उसने कोडिंग शुरू कर दी थी और आज शानदार मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक्सपर्ट्स में कंसिडर होता है। उसके इंटरव्यूज़ देखो यूट्यूब पे बहुत सारे पड़े हैं, आप खुद एनकरेजिंग फील करोगे कि शुरुआत में बच्चे को थोड़ा सा भी अगर अट्रैक्शन मिलता है तो उसका कितना बेनिफिट मिलता है कि उसकी जो फील्ड है जिसमें उसको इंटरेस्ट आता है उसी फील्ड में उसको एक्सप्लोर करवा दिया जाए। ठीक है, तो वही बात यहाँ पर है कि पॉइंट जो आ रहा है अभी कि ये जो टेक कंपनीज़ हैं ये चाहती हैं कि ये जो आइडिया है ना कोडिंग वाला, ये सिंपल और एक्सेसिबल होना चाहिए, जैसे कि एक मदर टंग के लिए एक यंग चिल्ड्रन आराम से एक कहते हैं ना फ्रेंडली नेचर में एक्सपीरियंस करता है, घर पे बातचीत होती है तो उसको सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो माहौल ही ऐसा बना दो बोले। ठीक है, इसके लिए इंडिया में खान एकेडमी और कोड डॉट ओ आर जी करके दो ऑलरेडी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं और उन्हीं में आप देख सकते हो ये जो कंपनी है नई वाइट हैट जूनियर, ये भी इसी लाइन में काम करती हुई दिखाई दे रही है। बट जो ऑब्जेक्शन है वो हमने देख लिया जो पूनिया जी कर रहे हैं वो चीज़ हमने देखी। फिर बात करते हैं कि अभी कोडिंग, कोड लर्निंग की बात करें तो सिखाता कौन है, तो अभी फ़िलहाल जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसी तरीके जो एंथुजियास्टिक एंटरप्रेन्योर्स है ना वो ऑनलाइन एजुकेशन के थ्रू सिखा रहे हैं खान अकेडमी और कोड डॉट ओ आर जी के थ्रू। तो आप देखोगे अभी तक तो क्या था, इसको एक अननोटिस्ड इनिशियली, मतलब शुरू शुरू में जब ये काम शुरू किया गया तो नोटिस किया नहीं गया, बट बहुत सारे क्वेश्चंस अब उठाए जा रहे हैं इस चीज़ पे, ठीक है। वाइट जूनियर स्पेशली अभी देखें तो थ्रू आउट इंडिया मार्केटिंग भी की जा रही है लगातार, बट कंसर्न उठाया जा रहा है, बोला अनएथिकल वे में किया जा रहा है ये, ठीक है। टीचर्स का, स्टूडेंट्स का या यंग चिल्ड्रंस का यहाँ पे हरसमेंट होता हुआ ज़्यादा दिखाई दे रहा है। इसी चीज़ को लेकर के कहीं ना कहीं ऑब्जेक्शन दिया जा रहा है, जबकि यहाँ के जो मैनेजमेंट है वो बिल्कुल ये कह रहा है, मतलब वाइट हेड, हेड जूनियर वाले, कि भाई इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, पर हाँ हम क्रिटिसिज्म के लिए बिल्कुल ओपन है, अगर कोई भी बात आती है हमारे सामने तो हम डेफिनेटली एक्सेप्ट करेंगे और इसको वर्कआउट करके इंप्रूव करेंगे, ठीक है। वाइट हेड जूनियर न्यूज़ में क्यों आई है इसका मैंने आपको बता ही दिया सारा का सारा। और इसके अलावा जो पूनिया जी हैं जिन्होंने ऑब्जेक्शन रजिस्टर किया, तो उन्होंने लगभग यूट्यूब पे सत्रह वीडियोस डाल रखे हैं। उनके दो यूट्यूब चैनल हैं, एक रेडिट, दो रेडिट अकाउंट है, ट्विटर हैंडल है उनका खुद का, कोरा अकाउंट है, लिंक्डइन पे भी उन्होंने आर्टिकल्स लिखे क्रिटिसाइज़ करने के लिए कि भाई इस तरीके से आप हरसमेंट कर रहे हो। तो इनको क्या कर दिया, इन अकाउंट्स को कहीं ना कहीं ये जो वाइट हैट जूनियर है ना, इस कंपनी ने, जैसे यूट्यूब के दोनों चैनल थे उनके, ठीक है, पुनिया जी के, तो वाइट हैट जूनियर के जो मैनेजमेंट था उन्होंने सीधे यूट्यूब से अप्रोच कर लिया, इनके अकाउंट्स को ही एक बार सस्पेंड करवा दिया, समझ रहे हो। तो अभी क्या कहा गया है, मतलब दिल्ली में ये केस चल रहा था तो कोर्ट ने अभी ये कहा है इनको, पुनिया जी को, दिल्ली हाई कोर्ट ने, कि भाई जब तक नेक्स्ट हियरिंग ना हो तब तक आप ना तो कोई पोस्ट करेंगे ना कोई नई चीज़ एक्टिविटी करेंगे, इस पे पूरा एनालिसिस किया जाएगा और फिर देखेंगे। क्योंकि होता क्या है इस तरीके से अगर वाइट हैट जूनियर ने तो अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर दिया मार्केटिंग में, ओके, अब इनके खिलाफ ही अगर कोई वीडियो बना बना करके डाले, अगर एक कैंपेन या प्रोपेगेंडा शुरू कर दे, तो उस केस में क्या होता है, इस वाइट हैट जूनियर जैसी कंपनीज को बहुत सारा इकोनॉमिक लॉसेस का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए कहीं ना कहीं दिल्ली हाई कोर्ट ने इंटरवीन किया है और बोला है कि भाई आप कोई पोस्ट नहीं करोगे, कंपनी से रिलेटेड कोई भी चीज़ के बारे में आप बात नहीं करोगे जब तक कि हम फाइनल कोई वर्डिक्ट या हम किसी कंक्लूजन पे ना नहीं, ना पहुंच पाएँ, ठीक है। तो इस पे इस पे ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। फिर इसके अलावा ये वाला आर्टिकल बहुत ही बढ़िया है, building bridge in the forest to help wild life, wild life को हेल्प करने के लिए फॉरेस्ट में ब्रिजेस बनाना। देखो यहाँ पे इस तरीके से ये एक बना दिया पूरा का पूरा रेप्टाइल्स के लिए ये बना हुआ है इधर, ये रेप्टाइल्स के लिए देखो ऊपर से नेशनल हाईवे पास हो रहा है, नीचे से ये टाइगर क्रॉस कर रहा है। तो इस तरीके की पासेस बनाने से क्या होगा, जो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है ना उसको अवॉइड किया जा सकता है। खैर फिलहाल न्यूज़ है रामनगर फॉरेस्ट डिवीजन की अगर बात करें, जो कि नैनीताल डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड की बात करें, तो वहाँ पर फर्स्ट इको ब्रिज रेप्टाइल्स के लिए बनाया गया है, स्मॉलर मैमल्स के लिए बनाया गया है, और वो कहाँ पर है, यहाँ पे आप देख सकते हो this one, इस ब्रिज की बात की जा रही है, ठीक है। अब आते हैं फिर से आर्टिकल पे। हाँ, तो इको ब्रिज मैटर क्यों करते हैं भाई? सिंपल सी बात है, ये एक तरीके से इको डक्ट या इको ब्रिजेस इसलिए हैं कि कैसे भी करके वाइल्ड लाइफ को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करें। अब कोई मान लो नेशनल पार्क है या फिर कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और उधर से अगर कोई हाईवे निकल गया तो वो तो एक बैरियर का काम कर देगा, कोई क्रॉस ही नहीं करेगा, और क्रॉस करेगा तो एक्सीडेंट हो गया, उसकी डेथ हो जाएगी। तो इस तरीके से क्या हो गया, इस वाइल्ड लाइफ कनेक्टिविटी को इंप्रूव करने के लिए क्या करो, इस रोड को ही एलिवेटेड बना दो या फिर उसके अंडरपास बना दो, या फिर कोई ना कोई इस तरीके का ब्रिज क्रिएट कर लो कि जिससे कि वो ऊपर की ऊपर जा सकें। इनमें से कोई ऑप्शन, उसी को हमने क्या बोल दिया, इको ब्रिजेस, ठीक है। इसमें आप कैनोपी ब्रिज भी बना सकते हो, तो कंक्रीट अंडरपास भी बना सकते हो, ओवरपास या टनल भी बना सकते हो, या एम्फीबियन एम्फीबियन टनल भी बना सकते हो। तो इन ब्रिजेस का मेन काम क्या है, कैसे भी करके लैंडस्केप को, जो भी वाइल्ड लाइफ वहाँ पे रह रही है उनके लिए कॉन्टिग्यूअस बना देना। मान लो ये वाला अपन आर्टिकल ले, यहाँ पे देखो ये वाली इमेज दो, इधर ये वाइल्ड लाइफ रह रही है तो उनके लिए कंटिन्यूस एक्सेसिबिलिटी रही कि नहीं इधर से, तो वो चीज़ होनी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वाइल्ड लाइफ अगर प्रोटेक्ट नहीं रहेगी तो हम कैसे रहेंगे। यहाँ पर बहुत ही अच्छी बात बता रही है, ये देखो ब्रिज है, ये एक रास्ता है कि कैसे भी करके इकोसिस्टम को हम प्रोटेक्ट करें। उसमें रेप्टाइल जब प्रोटेक्ट होंगे तो रेप्टाइल किस पे फीड होते हैं, इंसेक्ट्स पे। अब जब रेप्टाइल अगर बचेंगे तो स्नेक जब रेप्टाइल पे फीड करते हैं खुद को तो स्नेक्स भी बच जाएंगे, और स्नेक्स अगर बचेंगे तो ईगल स्नेक को खा करके अपनी मतलब अपना अपना लाइफ स्पेंड करता है तो ईगल भी। तो इस तरीके से क्या हो गया, हमारे पूरे इकोसिस्टम को हमने प्रोटेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं बता देता हूँ आपको कि wild life institute of India के द्वारा पचास हज़ार किलोमीटर का रोड प्रोजेक्ट अभी फाइनलाइज किया गया है। तो आने वाले टाइम में हम देखेंगे पाँच से छः सालों में ये काम होगा। तो नेशनल टाइगर जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताओ कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के चेयरमैन कौन होते हैं, प्लीज़ आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो इन्होंने मेजर तीन साइट्स को आइडेंटिफाई किया है जहां पर आप देख सकते हो कि ये आने वाली नई हाईवेज बनेगी। तो ये नोट डाउन कर लो भाई, ठीक है। नेशनल हाईवे 37 कहाँ पे है, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में, काजीरंगा और कार्बी एंगलोंग लैंडस्केप असम में। और नेशनल हाईवे नंबर थ्री कहाँ पर है, नागरहोल टाइगर रिजर्व कर्नाटका के थ्रू निकल रही है। तो ये नोट डाउन कर लो, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे इन दोनों नेशनल हाईवेज को कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट देना। दूसरा हमने रामनगर डिवीजन वाला कॉन्सेप्ट अभी देखा ही है शुरू में नैनीताल में। इसके अलावा बिल्डर्स देखते क्या हैं, बस वही चीज़ जो हम देख चुके हैं कि रोड किलिंग ना हो, मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट ना हो, कॉलिजन से उनकी लाइफ को थ्रेटन ना हो और उनकी लाइफ जो है वो डिस्टर्ब ना फील करे और आराम से वो एक्सेसिबल रहें। चैलेंजेस क्या आते हैं? चैलेंजेस तो वही आते हैं कि अलग अलग इश्यूज, अलग अलग चीज़ों में अलग अलग तरीके के चैलेंजेस को देखना पड़ता है, ठीक है। नीलगिरी लंगूर्स के लिए क्या बनाना चाहिए, तो कैनोपी ब्रिज बना देना चाहिए, मतलब कि वहाँ पर वाइल्ड लाइफ कैसे सर्वाइव कर रही है उसको ध्यान में रख करके फिर देखा जाता है, ठीक है। आर्बोरियल एनिमल्स हैं कोई भी, तो वो क्या कैनोपी पेड़ से पेड़ अगर जुड़ा हुआ रहेगा तो ऊपर की ऊपर ट्रांसमिशन कर लेंगे, रोम कर पाएंगे, ठीक है। दूसरी तरफ आप देखोगे जैसे टाइगर हो गए तो उनके लिए आप एलिवेटेड रोड बना दो जिससे कि वो नीचे से अंडरपास से आ जा सकें, ओके। इसी तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पर इंपॉर्टेंट कुछ लोकेशंस हैं, आप ज़रूर इनको सर्च कर लेना। मैं बताता हूँ, एक तो हम्म N H forty four, N H forty four कहाँ पे, कान्हा पेंच और पेंच नेवागांव नजीरा कॉरिडोर, मतलब मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, एन एच फोर्टी फोर ध्यान रखना। और ये वाले जो जिन मतलब फॉरेस्ट रीजन्स की बात कर रहा हूँ वो भी उसी रीजन में लोकेटेड है। इसके अलावा अगर आप देखें तो इम्पोर्टेंट यहाँ पे आ जाती है चीज़ें, क्योंकि और चीज़ें तो डेटा डेटा हमारे इतना काम का होता नहीं है, ठीक है। महाराष्ट्र मध्य प्रदेश वाला मैंने बता ही दिया आपको। और इसी तरीके से चेन्नई बेंगलुरु नेशनल हाईवे है, उस पर भी कहीं ना कहीं काम किया जा रहा है। होसूर कृष्णागिरी सेगमेंट है, उसमें भी काम किया जा रहा है एलिफेंट क्रॉसिंग के लिए फैसिलिटेट करने के लिए। ऐसे ही तडोबा अंधेरी की बात की जाए तो महाराष्ट्र में टाइगर रिजर्व है तडोबा अंधेरी, ये भी ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है। तो इस तरीके से क्या होता है कि इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हैं कि यहाँ पर इन वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए और कंटिन्यूस एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड करने के लिए ये चीज़ यहाँ पर अवेल की जा रही है। फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल ही रहा है, आप देख ही रहे हो, ठीक है। तो अभी गवर्नमेंट ने बिल्कुल क्लियर बोल दिया है कि हम बिल्कुल भी विड्रॉ नहीं करने वाले हैं तीन जो तीन जो हमने कानून ला दिए हैं। इसकी वजह क्या है, अभी गवर्नमेंट के पास राज्यसभा और आप देख सकते हो लोकसभा दोनों में मेजोरिटी है। दूसरा, इसके पहले भी एक ऑर्डिनेंस को विड्रॉ करना पड़ा था जो कि लैंड एक्विजिशन से रिलेटेड था। इसका नाम मैं आपको बता देता हूँ, एक सेकेंड, यहाँ पे देखेंगे आप, क्योंकि 2014 में जैसे गवर्नमेंट आई थी तो उन्होंने अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया था ऑर्डिनेंस के थ्रू, लैंड क्या नाम था इसका, right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement, R F C T L A R R act 2013। उसमें ये था कि भाई कुछ स्पेसिफिक तरीके के प्रोजेक्ट्स के लिए अगर लैंड एक्वायर की जाती है तो उस केस में ट्रांसपेरेंट मैनर में और उन पे क्या कि कैसे भी करके गवर्नमेंट को कोई चैलेंज ना कर सके, उसके लिए प्रोविज़न किए थे कि नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई प्रोजेक्ट हो, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड हो, अफोर्डेबल हाउसिंग से रिलेटेड हो, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर से रिलेटेड हो, या infrastructure and social infrastructure project से रिलेटेड कोई काम हो, तो इन प्रोजेक्ट्स को डिटरमाइन करते टाइम पे कोई प्रॉब्लम ना आए, समझ गए। तो पब्लिक पर्पसेज के लिए किया जाए तो इन चीज़ों को लेकर के, बाकी ये क्या ऑर्डिनेंस फिर बाद में रिपील कर लिया गया था, इसलिए यहाँ पे देखना हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता नहीं है, ठीक है। फिर इसके अलावा आप देखोगे इकोनॉमी पेज पे, तो इकोनॉमी पेज पे देखो तो जेट एयरवेज के बारे में बता रहे हैं कि नेक्स्ट ईयर समर्स में रिज्यूम कर लेगी, काम का नहीं है ज़्यादा कुछ।
ये भी यहाँ पे आप देख सकते हो कि वायर लाइन कैपेक्स के बारे में, वायरलेस और वायर लाइन इनके बारे में बताया हुआ है। जो एक्सपर्ट है वो ये बताना चाह रहे हैं कि दोनों का मिक्स होना चाहिए। जैसे रिलायंस जियो का यहाँ पे एग्जांपल दे रहे हैं कि ज़्यादातर जो रिलायंस के टावर हैं ऑलमोस्ट 80% वो फाइबर के थ्रू कनेक्टेड हैं, ठीक है, फाइबर केबल के थ्रू। बाकी वैसे ट्रांसमिशन वो क्या करते हैं, वायरलेस। तो वायरलेस तो क्या है, रेंज प्रोवाइड करता है, ध्यान देना, वायरलेस क्या प्रोवाइड करता है, रेंज। जबकि वायर्ड जो नेटवर्क होता है वो आपको कैपेसिटी प्रोवाइड करता है, जैसे कि आप ब्रॉडबैंड कनेक्शन यूज़ करते हो, समझ गए। तो ये चीज़ यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट थी इस आर्टिकल में। इसके अलावा आप ये देखोगे quarterly GSTR to ease compliance from January, ये आर्टिकल आप देखोगे, इसमें काम की चीज़ क्या है वो मैं बताता हूँ आपको। गुड्स एंड सर्विस टैक्सेस की अगर बात की जाए तो अभी तक आप देखोगे लगभग रुपीज़ पाँच करोड़ का टर्नओवर जिस भी कंपनी के पास में है, तो उन लोगों को अब अप्लाई एक ऑप्शन दिया जा रहा है कि उनके ऊपर जो टैक्स देने का बर्डन है कितना बोल रहे हैं, अप टू पाँच करोड़। ये ध्यान रखना, ये स्कीम है ये जिसका नाम है quarterly filing of return with monthly payment. ध्यान देना ये स्कीम है और ये कब किन के ऊपर अप्लाई होगी, जिनका टर्नओवर एनुअल कितना है, पाँच करोड़ तक का। उनको ये अलाउ किया है कि भाई अब आपको हमेशा तो क्या है, इनको सोलह रिटर्न्स भरनी पड़ रही थी इनको भी, अब इनको बोला गया है केवल आपको आठ रिटर्न्स ही भरनी है, चार तो क्वार्टर की और चार महीने के हिसाब से आपको, मतलब चार रिटर्न होंगी जिनमें आपको महीने का ट्रांजैक्शन बताना है। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखना, फैसिलिटेट कितनी रेंज तक की गई है और कौन सी स्कीम है, ठीक है। इससे क्या होगा, जो स्मॉल एमएसएमईज के जो लोग हैं इनको थोड़ी सी प्रॉब्लम का सामना कम करना पड़ेगा। और साथ में ये भी फैसिलिटेट करने का स्कोप बन रहा है कि अब से जो एमएसएमईज टैक्स पेयर्स हैं वो अब से एसएमएस के थ्रू ही जीएसटी रिटर्न फाइल कर पाएंगे। तो ये भी एक फैसिलिटी करनी जा रही है, क्योंकि होता क्या है कि अभी तो क्या है कि जैसे ही इनवॉइस फाड़ दिया, कोई पर्ची फाड़ दी सामान की, तो उसके ऊपर ही टैक्स लगाना शुरू कर देती है गवर्नमेंट, ठीक है। तो एमएसएमईज को क्या पास में क्या होती है, लिक्विडिटी की क्रंच पहले ही कम होती है, क्योंकि होता क्या है कि अब मान लो पर्ची फाड़ दी, कोई बड़ी फर्म छोटी फर्म से कुछ इक्विपमेंट खरीदती है, वो लेकर के चली गई, बट पर्ची फाड़ते ही, इनवॉइस फाड़ते ही जीएसटी तो लगना शुरू हो गया, बट अभी तक पेमेंट नहीं आया, तो ये तो घाटे में गया ना एमएसएमई। क्या करना पड़ेगा, एमएसएमईज की एक रिक्वेस्ट थी कि भाई अब आप पेमेंट रिसिप्ट आए ना हमारे पास में, तब आप हमारे ऊपर जीएसटी अप्लाई करो। ये भी एक रिक्वेस्ट थी और अल्टीमेटली क्या कह दिया कि भाई एसएमएस के थ्रू आप ये चीज़ कर सकते हो। ये पूरा आर्टिकल आप देखोगे, इसमें यही चीज़ बताई हुई है, ठीक है। इसके अलावा इस पेज में इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, वो है चाइनीज़ एक्सपोर्ट की बात करें इंडिया के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सॉरी, जो कस्टम डेटा है चाइना का, उसके हिसाब से चाइना से इंडिया को एक्सपोर्ट किया गया है लगभग 59 बिलियन डॉलर के कंसाइनमेंट्स, जबकि इंडिया की तरफ से चाइना को एक्सपोर्ट किया गया कितना, 19 बिलियन। चाइना की तरफ से जो एक्सपोर्ट हमारे यहाँ पे आता है, चाइना जो एक्सपोर्ट करता है इंडिया को, उसमें तो देखो इस साल में 13% की कमी देखी गई है, जबकि इंडिया जो चाइना को एक्सपोर्ट करता है उसमें 11, मतलब आप देखोगे लगभग 16% का इंक्रीमेंट देखा गया है। तो देख सकते हो कि हमारा जो ट्रेड अकाउंट डेफिसिट है, या कह सकते हैं कि ट्रेड डेफिसिट है, वो थोड़ा सा नैरो हुआ है। पिछले साठ, साठ बिलियन का जो लॉस था वो अब हट करके कितना हो गया है, घट करके 40 बिलियन डॉलर का, ठीक है। क्योंकि पिछले साल तो क्या था, चाइना हमें एक्सपोर्ट कर रहा था 59 बिलियन डॉलर्स का सामान, बट अब की बार कितना किया, 40 बिलियन, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो डिफरेंस कितना 19 बिलियन का हमारे यहाँ पर था, तो टोटल ओवरऑल डिफरेंस कितना रह गया, केवल 40 बिलियन का, जो पिछले साल 60 बिलियन का डिफरेंस था, ठीक है। रही सही में हमने 200 से ज़्यादा एप्लीकेशंस को भी बैन कर दिया चाइना की को, क्या कह के कि भाई हमारी सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी को कहीं ना कहीं थ्रेट है, इससे हम रिस्क नहीं ले सकते, ठीक है। इसके अलावा वर्ल्ड वाले पेज पे मुझे कुछ भी काम का इतना लगा नहीं है। और आप देखोगे आगे फिर स्पोर्ट्स पेज है, तो यहाँ पर अंजू बॉबी जॉर्ज हैं, उन्होंने ये कहा है कि 2003 का वर्ल्ड एथलीट चैम्पियनशिप जब पेरिस में हुई थी तो उन्होंने जब पार्टिसिपेट किया था तो केवल एक ही किडनी थी उनकी बॉडी में, तो ये कोई काम की चीज़ है नहीं। अवार्ड्स एजिटेशन, ये आप देख सकते हो, एथलीट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये इश्यूज चलते रहते हैं, एथिक्स के अंदर ये काम आ सकता है, तो आप देख लेना इस आर्टिकल को। बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो थी हमने कवर कर ली है। सो थैंक यू। ये सीरीज़ अपनी कंटिन्यू रहेगी जिसमें न्यूज़ और एक्सप्लेन पेज को दोनों को साथ में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.